सो हेलो फ्रेंट्स विडियो में आपसे बात करने वाला हूँ लूनी से लेकर के मारवार जंक्शन तक इलेक्ट्रिफिकेशन वर्क की अगर आपने उसको चेक नहीं किया है तो आप उसको जाके चेक कर सकते हैं आप देख सकते हैं चेक तो खेर आप करी लेंगे लेकिन देखना उसको जरूर से है तो फिर चली अब बात कर लेते हैं लूनी से लेकर पाली मारवार तक के लेक्ट्रिफिकेशन की और लूनी जंक्शन के प्लेटफों नमबर एक और दो की भीच में जो एफो भी आता है उस जाने वाली लाइन पर वाइरिंग उदर की तरफ कर दी गई थी और अभी आप जैसा की देख सकते हैं लूनी जंक्शन के यार्ड में वाइरिंग का काम अभी यहां पर चल रहा है वरकर्स जो है पॉल पर चड़ेवे हैं और वायर वगरा को जो है एड्रेस कर रहे हैं फि अभी तक है इस के बाद लूनी से लेकर positiv तक की अगर बात करें तो लूनी से मारवार आउटर तक जो है नौर्मल पॉल्स ही लगाए है मतलब जो OHE की हाइट है वो नॉर्मल रहने वाली है मारवार से लेगे लूनी तक हाई राइस नहीं रहने वाली है और अभी आप लागले देखिए ट्रेन की लूनी रिवर के उपर से क्रोसिंग और इलेक्रिफिकेशन की बाद उसके बाद में करते हैं जो गैस लूनी रिवर क्रोस करने के बाद आपको यह पर हाइराइस पॉल्स देख रहे होंगे जिनके उपर अभी तक वाइरिंग नहीं करी गई है और यह हाइराइस पॉल्स जो है वो थोड़ी ही दूर तक रहने वाले हैं उसके बाद जो है वाइरिंग वापिस नॉर्मल हो जाएगी आप जैसा की देखी सकते हैं जो एस्टी बीटी है उनको पॉल्स पर थोड़ा सा नीचे की तरफ लगाया गया है और लूनी से लेकर रहत की अगर बात करे जा है मतला इस सेक्शन की अगर बात करे जा है तो लूनी के लगबख तीन से चार किलमेटर अगे तक रहारिंग का काम नहीं हुआ है दो कि ऑप यह वायर को बस तारों से बांध दिया गया है रोहट से लगबग 4-5 किलोमेटर पहले आप देख सकते हैं पोल्स की नमबरिंग यहां पर करीज जा चुकी है और ओएची वाइरस की अगर बात करी जाए तो आप देख सकते हैं ओएची वाइरस को भी यहां पर प्रॉपर तरीके से जो है लगाया जा चुका है बात करें अभी रोहट इस्टेशन पर वाइरिंग की तो आप देख सकते हैं आप ड्रॉपर को नहीं लगाया गया है बस केटनरी से जो है कनेक्टिंग वाइर को एक छोड़े से तार की स्याथा से आप बांदा हुआ है प्रॉपर को एक बांदा है आप देख सकते हैं उपपर जो है दो तीन वरकर ओएची वाइर पर चड़े हुए है एस्टी बीडी को एजस्ट कर रहे है और ड्रॉपर यहां पर लगा रहे है वाइर्स पर और नीजे से ट्रेन अपनी पूरी रफतार में गुजर रही है तो उपर जो बैठा होगा कि देखो एनीवे नजारा बढ़िया है एक बार वापिस एक्शन रिप्ले करके देखते हैं अब जैसे कि आप यहां पर रोफट इस्टेशन के निखलने के जश्ट बात में देख सकते हैं यहां पर सभी स्टेशन बनाने का काम जो है अभी भी चड़ रहा है इसका काम अभी तक पूरा हुआ नहीं है और जौतपूर से लेके यहां तक कोई भी सभी स्टेशन का काम नहीं हो पाया है के रिला स्टेशन जो की पाली मारवाट से पहले आता है और यहां पर भी वही सेम सीन आप देख सकते हैं उपर ड्रॉपर को ठीक से नहीं लगाया गया है केटनरी और कनेक्टिंग मैर गोई एक तार की साथा से टेंपरेरी यां पर बांद दिया गया है अभी जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं स्टेडी ट्यूप को नहीं लगाया गया है मेल लाइन पर और लूप लाइन पर अभी तक वाइरिंग काम बिल्कुर भी शुरू नहीं किया गया है कर लो नहीं है कि केरला स्टेशन पर थोड़ा सा आगे चलने पर हैं मैं आपे क्लियरली देख सकते हैं कि में लाइन पर भी अभी तक कम्प्लिटली ओएची वायर्स यहां पर नहीं लगाए गए हैं कि में लगाए सित्वान पर लायर्स यहां पर दोगाए लायर्स यहां पर फुर के लागा हैं तो गैस यह जो आप जगा देख रहे हैं यह गेडला और पारी मारवार की पीच में एक जगा है जहाँ पर आपको एक ही वायर लगी भी दिखाई दे रही होगी उपपर नॉर्मली दो वायर लगी होती है लेकिन जिस दिन मैं यह अपडेट रिकॉर्ट कर रहा था उस दिन स जो बाद यहां पर ओएची वायर की चोड़ी हो गई थी तो यह उसी चोड़ी का नितिज़ा है कि आपको सिर्फ उपर केटनेरी वायर लगी भी दिखाई दे रही है नीचे जो कनेक्टिंग वायर लगाई गई थी उसको चौड़ चुड़ा के ले गए और केटनेरी वाय तो अभी पहुच चुके हैं फिलाल पाली मारवार के आउटर पर एंड आप यहां पर देख सकते हैं ओएची वायर पर जो है ड्रोपर वगरा सब लगाई चाच चुके हैं और साइड में आपको एक पॉल दिखाई दे रहा होगा जहां पर अभी आईसोलेटर और जंपर पाली मारवार के अर्यवल के साथ की पाली मारवार स्टेशन के यार्ड में किता कामिया पर हो चुका है इंड मैं आपसे मिलता हूँ पाली मारवार के डीपायर के बाद कर दो कर दो जैसे कि आप नोटिस कर पा रहे होंगे और इससे थोड़ा सा आगी चलने पर आप यहां पर नोटिस कर पाएंगे जो मेंड लाइन के ओएंगे इसके ड्रोपर यहां पर टूटे वे पड़े हैं इनको ठीक से जो है कनेक्ट नहीं किया गया है यहां पर तो यह काम भी यहां पर पेंडिंग पड़ा हुआ है और यहा कि वाइरिंग में जित्ती भी छोटी मोटी खामिया है उसको दूर करने का यहां पर काम कर रही है कर दो कर दो कि दो यहां पर खाले कि जाद जाद बाद प्रोट्ट जाद वाद शुल झाले का यहां वाद दो टूट जाद एक बाद गड़ा है झाल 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 आप देख सकते हैं आप पर सभी स्टेशन बनाने का काम अभी तक चड़ रहा है जो इलेक्ट्रिकल एक्पिमेंट्स होते हैं जैसे की करन्ट ट्रांसवर्मर और पोटेंशियल ट्रांसवर्मर उनको अभी तक यहां पर लाकर इंस्टॉल नहीं किया गया है और पाली मारवार जंक्शन के आउटर की तो अभी तक जो है कर्व पर ओएची वायट नहीं लगाए गया है आप आगे देखने वाले हैं कि पॉल्स पर एस्टी पीटी वगएरा लगा दिये गया है लेकिन अभी तक जो है वायरिंग का काम अभी शुरू नहीं किया गया है और अभी आप आ आप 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 कि जोड़काером 2 फिर्ट हो जह उनाद कि झाल जोटा एंड कि विर्ट डिर्टेट सिर्टे के शिर्टें में जोड़त सिर्टेंडर दोड़कारि आले विर्टेंडर करें, विर्टें। कि अजी कि अजी कि अजी कि पंदो हुआ। प्धिक रिपक्तर नहें दो सिनसफ प्रुड़ कि घार प्रुड़ कि ये टुड़ खूट बढ़र शिबक्तर लिल कि लिएक विए धूट प्रुड़ कि लिए कि इंग उड़ खू़स्ट फ्रुड़ हुट हुआ हाँ को को पस्टनों तो गाइस यह थी लूनी जंक्शन से लेकर के मारवार जंक्शन तकी इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट एंड हमने इस अपडेट में देखा कि काफी सारे जो सब इस्टेशन से उनका काम बाकी बचा हुआ है ड्रॉपर वायर जो है उनको नहीं लगाया गया है जगा जगा प के बीच में इलेक्ट्रिफिकेशन का जिसको पूरा किया जाना मुझे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है 28 मार्स तक बाकी देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है बाकी अगर फिर भी 28 से 30 मार्स के बीच में CRS इंस्पेक्शन हो जाता है तो मुझे लगते कि वह रूट इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट बाकी में आप लोगों के लिए पूरी-पूरी कोशिश करूँगा कि जब भी जोदपूर से मार्वार की बीच में फर्स्ट इलेक्रिक ट्रेन चलाई जैगी इस रूट पर तो उसमें मैं जरनी करूँ उसका एक व्लोग बनाऊ आ और मैं बोल नेरे सब्गा कि इतना मेरे तरफ से आज की इस वीडियो में आई ऑप की आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और समझबें आई होगी अगर आपकी वीडियो पसंद आदी तो इस video जो से लाइक कर दीजिएगा और आपकी सर्वाल यह कुशाववे तो आप a nice day, bye-bye.